Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे कुकर में पत्ता gobhi aloo की sabji, इतनी स्वादिष्ट जिसका स्वाद आप कभी नहीं भूल पाएंगे। तो चलिए देखते हैं इस चटपटी सी सब्जी को किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले मैंने पत्ता गोभी लिया है, जिसका हार्ड वाला पार्ट मैंने अलग कर दिया है। एक बड़े साइज़ का आलू, एक बड़े साइज़ का प्याज और एक बड़ी लहसुन की कली। तो इसको अभी हम पत्ता गोभी को मोटा मोटा काट लेंगे। मतलब ऐसे वज़न में देखेंगे तो 250 ग्राम पत्ता गोभी होगा। और रफली चॉप करना है, इस बात का ध्यान रखें, एकदम मोटे से मोटा काटना है इसको। तो इस तरह से आप पत्ता गोभी को काट लेंगे। तो ये मैं इस तरह से सारे पत्ता गोभी को काटूंगी। बड़ी बड़ी पत्ती रहना चाहिए, क्योंकि कुकर में बनाएंगे अगर आप बारीक काटेंगे तो वो घुल जाएगा, इसके लिए इसको मोटा ही काटा जाता है। तो ये पत्ता गोभी हो गया। अभी इसके बाद में मैंने आलू को छील कर रखा था, कच्चा आलू है। उसके बाद में हम इसको एकदम मोटा मोटा काट लेंगे। ये देखिए, इसके सिर्फ दो टुकड़े करना है ऐसे। तो आलू भी हमने काट लिया है। अब मैं आपको प्याज भी बता देती हूँ किस तरह से काटना है। प्याज को भी मोटा मोटा काटना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो इस तरह से आप प्याज को काट लेंगे। इसके बाद में हम लहसुन को भी मोटा मोटा काटेंगे, क्योंकि कुकर में बना रहे हैं ना, सारी सब्जियां घुल मिल जाती हैं कुकर में। तो ये मैंने देखिए काट ली है सारी सब्जियां। इसमें मैं एक टमाटर डालूंगी। तो ये बड़े साइज़ का टमाटर है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पत्ता गोभी और आलू को बहुत अच्छे से धो लेंगे और इसको हम पानी में ही डुबा के रखेंगे जब तक हम सब्जी नहीं बनाते, नहीं तो आलू जो है वो लाल हो जाएंगे और पत्ता गोभी का कलर भी चेंज हो जाएगा। तो गैस ऑन करके मैंने कुकर रख दिया है। कुकर में मैं डाल रही हूँ तीन टेबल स्पून तेल। उसके बाद में हम इसको गैस के फ्लेम को हाई करेंगे और इसमें मैं डालूँगी सरसों या राई जिसको बोलते हैं। आधी छोटी चम्मच डाली है मैंने राई। उसके बाद में मैं इसमें जीरा डाल दूँगी, एक छोटी चम्मच भर के जीरा। और इसको अभी अच्छे से हम तड़कने देंगे। तो इस तरह से आप इसको मिक्स कर लीजिए। तो ये अभी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो कोई भी चीज़ को हमें बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है। प्याज को भी बिल्कुल स्लाइटली एकदम हल्का गुलाबी हो जाए, बस उतना ही भूनना है। इसको हम चला देते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
तो ये देखिए मैंने प्याज को अच्छे से चला दिया है, हल्का सा ये सौते हो गया है। और इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो अभी हम टमाटर डाल देंगे और टमाटर डालने के बाद में हम इसको चला लेंगे। तो टमाटर को एकदम ऐसे तब तक नहीं पकाना है कि वो मेल्ट हो जाए या घुल जाए, नहीं, थोड़ा सा चलाया हो गया। तो मैं थोड़ा कुछ सेकंड के लिए चलाऊंगी टमाटर को। इसके बाद हम इसमें मसाला डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी। इसके बाद ऐड करेंगे इसमें धनिया, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर। इसके बाद ऐड करेंगे गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच। मसाले थोड़े तेज़ डालेंगे, सब्ज़ी अच्छी मस्त बनना चाहिए। और इसके बाद आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, काश्मीरी मिर्च है, बहुत अच्छा कलर देती है ये, ज़्यादा तीखी भी नहीं होती। आप बोलेंगे मैंने अदरक नहीं डाला, हरी मिर्च नहीं डाली, आपको चाहिए तो डाल सकते हैं आप, लेकिन मुझे कोई ज़रूरत लगती नहीं है तो मैं डालती नहीं हूँ कभी भी, क्योंकि लाल मिर्ची काफ़ी हो जाती है। इसके बाद में इसको हमने चला दिया है। अब हम इसमें पत्ता गोभी और अपने आलू को डाल देंगे। तो देखिए पानी में से निकाल दीजिए इसको। पानी में डालने से पत्ता गोभी और थोड़ा फूला फूला हो जाता है। सब्ज़ी बनने के बाद कम हो जाएगी, अभी क्वांटिटी में ज़्यादा लग रही है। जैसे जैसे ये पत्ता गोभी श्रिंक होगा वैसे वैसे सब्ज़ी भी कम हो जाएगी। इसको अभी हम अच्छे से चला देंगे, मतलब बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके बाद में हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कर लीजिए, आप कितना तेज़ खाते हैं कितना कम खाते हैं। तो ये मैंने देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। नमक डालने से हल्का सा पानी छोड़ेगा। और इसको अभी हमने चलाने के बाद में इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। थोड़ा सा करना है, ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि ये जो सब्ज़ी है थोड़ी सी छपछपी बनेगी। छपछपी मतलब हल्का सा रस रहेगा इसमें। वैसे तो पत्ता गोभी छोड़ेगा पानी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पानी डाल देना। और इसके बाद में कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मैं इसमें तीन सीटी लगा लूँगी। मेरा कुकर छोटा है, तीन में हो जाता है। आप देखिए कई बार कुकर बड़ा रहता है, एक सीटी में भी हो जाता है। जब तक आलू और पत्ता गोभी गल ना जाए तब तक हमको इसको विसिल लगानी है। तो ये देखिए मैंने तीन सीटी लगा ली है। इसके बाद मैं कुकर को एकदम ठंडा करूँगी। ठंडा करने के बाद में हम इसको खोलेंगे। तो पहले मैं चेक कर लेती हूँ स्टीम निकल गई कि नहीं निकल गई। निकल गई है। अब मैं इसको खोल लेती हूँ। वाह, क्या मस्त सब्जी बनी है, देखो, है ना, इतनी अच्छी सी खुशबू आ रही है पूरे घर में।
अब इसको भी हम चला लेते हैं। और सबसे पहले हम आलू चेक कर, पत्ता गोभी तो पत्ता पत्ता रहती है, फट से गल जाता है, लेकिन हम आलू चेक कर लेंगे इसके। तो पहले मैं धनिया डाल देती हूँ, ज़्यादा सा धनिया डाल दो, बहुत अच्छा लगता है इसमें फ्रेश फ्रेश धनिया। और इसके बाद में एक आलू निकालेंगे और उसको अभी हम चेक कर लेंगे। देखिए आलू एकदम गल गया है। पत्ता गोभी तो तुरंत गल जाता है, बस आलू गलने में ही टाइम लगता है। सब्जी बनकर एकदम तैयार हो चुकी है। अभी इसमें कुछ भी नहीं करना है, बस आप गैस को बंद करना है और इसे मुझे आपको सर्व करके दिखाना है। तो ये देखिए, इसको अभी हम सर्व कर लेंगे। बहुत अच्छी लग रही है, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट रहती है। जैसे मैंने बोला ना, आप एक बार बनाओगे तो इसका स्वाद भुला नहीं पाओगे आप, इतनी टेस्टी बनती है ये सब्ज़ी। आप इसे रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के भी साथ खाइए, ये बहुत टेस्टी लगती है। मेरे कहने पर एक बार ज़रूर बना के देखिए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो मैंने थोड़ा सा ऊपर से सजाने के लिए धनिया डाल दिया है। अब आप इसे पास से देखिए, थी ना मज़ेदार रेसिपी। तो सब्जी तो एकदम तैयार है, आप ज़रूर बनाइए। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.